नमस्ते दोस्तों and welcome back to my YouTube channel. Chart से ऑर्डर प्लेस करने की फैसिलिटी कितनी प्रोडक्टिव होती है ये एक ट्रेडर ही बता सकता है, और उसके साथ अगर मल्टीपल इंडिकेटर्स यूज करने मिले, डिफरेंट टाइम फ्रेम में चार्ट को सेट करे, मल्टी लेआउट, स्कैल्पर मोड जैसी एबिलिटीज मिल जाए चार्टिंग के प्लेटफॉर्म पर, तो क्या ही बात होगी। आज हम एक ऐसे ही प्लेटफॉर्म के बारे में बात करने वाले हैं जहां आपको ये सारे फैसिलिटीज एक ही जगह पे मिल जाती हैं। एंड मैं बात कर रहा हूं dhan के प्लेटफॉर्म पे चार्ट्स की। आप dhan के प्लेटफॉर्म पर रियल टाइम चार्ट्स में ट्रेड कर सकते हैं, मल्टी चार्ट लेआउट्स ओपन कर सकते हैं, फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस देख सकते हैं, easy drag and drop orders and many more. मैं आपको सारे वॉक थ्रू डायरेक्टली प्लेटफॉर्म पे बताता हूं। इसके लिए आपको जाना होगा web dot dhan dot co पे एंड सर्च कीजिए निफ्टी 50। जैसे कि मैंने यहाँ इसे वॉच लिस्ट में लगा रखा है। देन आपको इस पे करना है क्लिक एंड अब आपके सामने राइट हैंड साइड पे निफ्टी 50 की पूरी डिटेल्स ओपन हो जाएगी। अब चलना है चार्ट्स पे, तो हमें क्या करना है कि हमें सिंपली यहाँ पे जो चार्ट्स का ऑप्शन दिख रहा है इस पे करेंगे क्लिक एंड अब ये चार्ट यहाँ पे लोड होना शुरू हो जाएगा। सो चार्ट आपके सामने आ चुका है। अब आपको चार्ट्स के बारे में बताता हूं कि कैसे काम करता है। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है, चार्ट ओपन हो चुका है। यहाँ आप dhan का लोगो देख सकते हो एंड दिस इज निफ्टी 50। चलिए अब मैं आपको यहाँ पे सारे फीचर्स इसके समझा देता हूँ। तो सबसे पहले आप यहाँ पे जो निफ्टी 50 देख रहे हो ये एक्चुअली एक सर्च बार है, इस पे आप क्लिक करके स्क्रिप्ट को चेंज भी कर सकते हो। चलो एसबीआई को लगाते हैं, तो एसबीआई आप ऐसे सर्च करें एंड आप इस पे क्लिक कर दें एंड दैट्स इट। अब ये निफ्टी 50 चेंज होके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का चार्ट आपके सामने आ चुका है। इसी के बाजू में आपको यहाँ पे टाइम फ्रेम का ऑप्शन मिलता है, तो आप 5 सेकेंड्स, 15 सेकेंड्स, 30 सेकेंड्स जो आपको टाइम फ्रेम रखना है आप रख सकते हो। ट्रेडर्स के लिए जितने भी इंपॉर्टेंट टाइम फ्रेम्स हैं सारे ही यहाँ पे अवेलेबल है। इसी के साथ इसके बाजू का जो ऑप्शन है दिस इज फॉर कैंडल्स, मतलब कि अगर आपको कैंडल्स नहीं देखनी, बार्स देखना है, हॉलो कैंडल्स, कॉलम्स, लाइन, सारी चीजें आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो जो आपको सही लगे उसमें आप चार्ट को देखिए। देखिए मैंने बार सिलेक्ट किया तो ऐसा दिखेगा एंड कैंडल्स को आप सिलेक्ट करोगे तो ये ऐसे नजर आएंगे। इसी के बाजू में आपको यहाँ पे क्लिक करने पे इंडिकेटर्स नजर आएंगे, तो इंडिकेटर्स में आपको जो भी लगाना है वो आप सर्च कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर सपोज करें कि आपको सुपर ट्रेंड लगाना है, आप इसे ऐसे सर्च कर लें एंड देखिए आ गया सुपर ट्रेंड। इस पे ऐसे क्लिक कर दिया तो ये सुपर ट्रेंड का इंडिकेटर आ चुका है चार्ट्स पे। ऐसे ही आपको जितने भी इंडिकेटर्स लगाने हो आप एक के बाद एक यहाँ पे लगा सकते हो ताकि आप उस स्क्रिप्ट को एनालाइज कर पाओ चार्ट्स पे। अब आपने ढेर सारे इंडिकेटर्स लगा दिए, आपको पता है कि ये वाले इंडिकेटर्स आपको हर एक चार्ट पे चाहिए, तो आपको बार बार इसे लोड ना करना हो एंड इसे परमानेंटली सेव कर देना हो तो सिंपल है, यहाँ पे आके आपको इंडिकेटर टेम्पलेट्स पे ऐसे क्लिक करना है एंड सेव इंडिकेटर टेम्पलेट का ऑप्शन मिलेगा। इस पे आप कर दे क्लिक। इसके टेम्पलेट को आप नाम भी दे सकते हो। फॉर एग्जांपल चलो मैं इसे एसबीआई का एक बार तो नाम दे देता हूँ एंड जो भी नाम आपको अच्छा लगे आप दे सकते हो। देन अगर आपको रिमेंबर सिंबल करना है तो ये भी आप कर सकते हो एंड अगर आपको रिमेंबर इंटरवल करना है तो ये आप करके कर सकते हो। देन बस आप इसे सेव कर ले। देखिए यहाँ पे सेव्ड इंडिकेटर्स ये सारे बता रहा है कि ये सारे सेव हो जाएंगे। इसे आप इसे सेव कर ले एंड दैट्स इट. फिर आपको जब भी इस टेम्पलेट को लोड करना है आप इसे इजीली लोड कर सकते हो। स्क्रिप्ट के नीचे आपको यहाँ पे ये इंडिकेटर्स जो आपने लगाए ना, ये यहाँ पे लिख के आ जाते हैं। तो अगर आपको किसी भी इंडिकेटर को हाइड करना है, फॉर एग्जाम्पल इस सुपर ट्रेंड को हाइड करना है तो इसके थ्री डॉट्स पे क्लिक करो एंड ऐसे हाइड पे कर दो क्लिक। देखिए अब ये हाइड हो चुका है चार्ट्स पे से। एंड अगर आपको इसे वापस शो करना है तो आप ऐसे क्लिक करके कर सकते हो। बाकी अगर आपको इंडिकेटर्स की सेटिंग्स को चेक करना है तो आप इस पर क्लिक करके सेटिंग्स को भी देख सकते हो, स्टाइल भी देख सकते हो एंड इनपुट्स भी देख सकते हो। तो सारी चीजें आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो आपके मुताबिक। नेक्स्ट इज एक्शनेबल, मतलब कि बाय एंड सेल। भाई यही तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। तो आपको यहाँ पे चार्ट्स पे बाय एंड सेल करने के लिए काफी जगह पे you know options मिल जाते हैं। मैं आपको बताता हूँ कहाँ कहाँ पे मिलेंगे ये ऑप्शन। एंड ये इसकी ब्यूटी है कि आप चार्ट्स पे से ही बाय एंड सेल कर सकते हो। आपको you know इस चार्ट को छोड़ के कहीं पे भी जाने की जरूरत नहीं है। तो पहला ऑप्शन आपको यहीं पे दिख जाता है सेल और बाय का। तो अगर आपको तुरंत यहाँ पे बाय करना है, देखिए ये वाली विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी and you can you know take your position, मतलब आप ट्रेड कर सकते हो। That is first. Second, आपको यहाँ पे ये जो बटन दिख रहे हैं ना, इस पे भी आप ऐसे क्लिक करके यहाँ पे देखिए आपके सामने ऑर्डर फॉर्म आ जाएगा। तो you can place a buy and sell order. तीसरा तरीका है कि जहाँ पे प्राइसेस चल रहे हैं ना चार्ट्स पे, यहाँ पे आप क्लिक कर लो एंड फिर आप प्लस का बटन दबा दो अपने कीबोर्ड पे, तो फिर यहाँ पे आपको ऑर्डर फॉर्म दिख जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ से भी मिलता है, ये जो डबल एरोज दिख रहे हैं ना, इस पे आप क्लिक कर दो तो यहाँ पे ऑर्डर फॉर्म आपके सामने आ गया। बाय करना है तो यहाँ पे टैप करके पूरा एंटर कर लो या फिर सेल करना है तो इस पे कर लो। एंड नेक्स्ट ऑप्शन आपको इसी के नीचे नजर आएगा, इस पे आप क्लिक करोगे तो देखिए ये आ गए आपके सामने प्राइजेस एंड अब यहाँ पे आप बाय मार्केट या सेल मार्केट कर सकते हो। Now let's go to a very interesting feature that is called scalper mode. अब स्कैल्पर मोड उनके काम आता है जिनको you know fast buy and sell करना है, मतलब entry and exit into the market करनी है। वैसे मैंने इस पे एक वीडियो ऑलरेडी बना दिया है जो आप मेरी चैनल पे देख सकते हो, dhan की प्लेलिस्ट में नजर आ जाएगा। वैसे मैं आपको बताता हूँ कि स्कैल्पर मोड कहाँ से एक्टिवेट होगा, तो ये जो बटन दिख रहा है ना, इस पे आप बस क्लिक कर दो एंड ये देखिए ये आ गया स्कैल्पर मोड का ऑर्डर फॉर्म। एंड ये काफी सिंपल है, काफी फास्ट है। इसी के बगल में आपको एग्जिट ऑल पोजीशंस का बटन मिलता है, इस पे आप क्लिक करोगे ना तो ऐसी आपकी जितनी भी ओपन पोजीशंस होगी सारी नजर आ जाएगी। एंड देन आप सिंपली एग्जिट ऑल पोजीशंस पे कर दो क्लिक एंड भाई साहब हो गया, मतलब मार्केट से आप सीधा बाहर आ जाओगे। Next one is a much needed feature which is option chain. तो यहीं पे आप क्लिक करके जैसे ही आपने क्लिक कर दिया तो आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की जो पूरी ऑप्शन चेन है ये नजर आ जाएगी। ऑप्शन चेन में कौन से features आते हैं इस पे मैंने अलग से वीडियो बनाई है, इसे आप जरूर से देखना तो आप समझ जाओगे कि यहाँ पे कौन सा डेटा आपको देखने, समझने और जानने मिलता है। चार्ट्स का यूज करके आप सिर्फ नॉर्मल ऑर्डर्स नहीं, बास्केट ऑर्डर्स भी प्लेस कर सकते हो। एंड ये है इसका आइकन, इस पे आप क्लिक करोगे ना तो अब आपको यहाँ पे बास्केट जो है पूरा क्रिएट करने का ऑप्शन मिलता है। जैसे यहाँ पे आपने ऐसे बास्केट का एक नाम दे दिया, फॉर एग्जांपल चलो इसका नाम एसबीआई ही दे देते हैं अभी के लिए, इसे ऐसे ओके कर दीजिए। फिर आप क्रिएट, ये जो बास्केट है हम यहाँ पे आपको सारी की सारी जो भी आपको स्क्रिप्ट्स चाहिए ना वो सारी ऐड कर दीजिए। एक साथ आप यहाँ पे पूरा जो है ऑर्डर प्लेस कर पाओगे तो पूरा बास्केट बन जाएगा आपके अलग-अलग ऑर्डर्स का एंड एक साथ वो मार्केट में चला जाएगा। इसका नाम मैंने एसबीआई ऐसे ही दिया है, आपको जो भी नाम अच्छा लगे वो आप दे सकते हो। द पॉइंट इज दिस कि आपको अलग-अलग ऑर्डर्स बार-बार प्लेस करने की जरूरत नहीं है, पूरा बास्केट बना दो एंड ऑर्डर प्लेस कर दो। नेक्स्ट फीचर की तरफ चले तो यहाँ पे आपको इंडाइसेस डिटेल्स देखने मिलेगा। अब ये क्या बताता है, चलिए इस पे क्लिक करते हैं एंड निफ्टी 50 पे क्लिक करते हैं तो देखिए अब क्या होगा। तो निफ्टी 50 के अंदर जितने भी अंडरलाइंग एफ एन ओ स्टॉक्स हैं ना सारे नजर आ जाएंगे। इन शॉर्ट आपको ये जानने मिलेगा कि निफ्टी 50 में अभी कौन से स्टॉक्स हैं जो निफ्टी को ऊपर या नीचे लेके आते हैं एंड पूरे स्टॉक्स की लिस्ट आपके सामने आ गई। आप चाहो तो यहाँ पे सॉर्टिंग भी कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपको चेंज के हिसाब से करना है तो देखिए ऐसे हो गया, चेंज बाय परसेंटेज तो ऐसे हो गया, वॉल्यूम वाइज भी ऐसे हो गया, तो everything you can do. Next आपको यहाँ पे चार्ट पॉप आउट का ऑप्शन मिलता है, मतलब कि पॉप आउट चार्ट। तो इस पे आप क्लिक करोगे तो क्या हो जाएगा कि आपका जो चार्ट है वो पूरे एक नए टैब में अलग से ओपन हो जाएगा। तो इससे जो है आप अलग-अलग टैब्स में हर एक चार्ट को चेकआउट कर सकते हो and that's how it works. And अगर हम नेक्स्ट ऑप्शन की हम यहाँ पे बात करें तो आपको चार्ट रिफ्रेश का ये ऑप्शन मिलता है, इस पर आप ऐसे क्लिक कर सकते हो तो आपको नजर आ जाएगा। यहाँ पे आपको यूजर सेटिंग देखने मिलेगी, तो इस पे क्लिक करके आप सेटिंग्स को चेकआउट कर सकते हो। देन यहाँ पे आपको ये अंडू एंड रीडू का ऑप्शन मिल जाता है। देन इसी के बाद आपको सिलेक्ट लेआउट में ये ऑप्शन मिलता है कि अगर आपको एक ही विंडो पर सिंगल चार्ट लोड करना है या फिर सपोज करें ये देखिए दो चार्ट्स आपको लोड करने हैं तो आप ऐसे क्लिक करके कर सकते हो ताकि आप दोनों बाजू अलग-अलग स्क्रिप्ट्स को लगा के उसे ट्रैक कर पाओ। एंड ऐसे ही आपको ढेर सारे यहाँ पे मल्टीपल लेआउट्स देखने मिलते हैं। अगर आपको चार्ट सेटिंग्स में कोई चेंजेस करना है तो आप इस पे क्लिक करके symbol, status line, scales, appearance, trading जिसमें आपको चेंजेस करना है वो करके आप ओके पे क्लिक कर दीजिए। लेफ्ट पैनल में यहाँ पे आपको सारे ड्राइंग के टूल्स मिल जाते हैं, जो आपको जरूरत हो तो आप यूज कीजिए। This was all about Dhan chart. यहाँ एक ही प्लेटफॉर्म में सब कुछ अवेलेबल करके दिया है, आप भी इसको ट्राई जरूर करें। I am sure ये आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आएगा। अगर आपका dhan में अकाउंट ना हो तो मैंने इसकी अकाउंट ओपनिंग लिंक आपको इस वीडियो के नीचे पिन कमेंट एंड डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अकाउंट ओपन कर लीजिए, अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है एंड dhan पे कोई भी एएमसी नहीं लगती। तो चाहे आप अकाउंट ओपन करके इसमें कोई भी इन्वेस्टमेंट वगैरह अभी नहीं करना चाहते, इट्स ओके, बट आप इन सारे features को फ्री में ट्राई जरूर कर सकते हो, इन्हें सीख के समझ जरूर सकते हो। अगर कोई फीडबैक हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बाकी इस वीडियो को प्लीज लाइक जरूर करें एंड मेरी चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबाना मत भूलना, क्योंकि ये करना आपके लिए बिल्कुल फ्री है, बट इससे मेरी बहुत हेल्प हो जाती है दोस्तों। चलिए मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.
Investments in the securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.